नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel PCMB digital Gurukul classes पर। बच्चों, आज ही के दिन फर्स्ट ऑफ जनवरी को एक नोटिस जारी हुआ है राजस्थान की वेबसाइट पर कि seat allotment schedule क्या रहेगा मॉपअप राउंड के लिए। तो आप यहाँ पर देख लीजिएगा। पहली बात तो ये है कि this is a offline counselling. This is the first important thing is that it is an offline counselling जो बोला गया है, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे इसमें कि जो नोटिफिकेशन 25 तारीख को आया था, जो आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएगा, हमारे चैनल पर मिल जाएगा NEET लेटेस्ट अपडेट्स में, कि जो अलॉटमेंट प्रोसीजर है mop up round offline at the spot on the same day as per merit with all documents, वो किस तरीके से होगा। तो इससे आपको क्या सीखना है कि सभी डॉक्यूमेंट्स आपको सेम डे लेकर जाने हैं मॉपअप राउंड के अंदर, ऑफलाइन काउंसलिंग यहाँ है। अब बुलाया गया है 8 बजे 2 तारीख को, यानी कि कल सुबह बुलाया गया है बच्चों को। 1 से 4000 तक जिनकी ऑल इंडिया कैटेगरी में लिस्ट है, नाम है, excluding candidates having other eligibility criteria, all S T A, all S C, S T, M B C, ये सब जो कैंडिडेट्स हैं, इन सब कैंडिडेट्स को कल बुलाया गया है। उसके बाद कंपाउंड स्टेट मेरिट नंबर में जो कंपाउंड स्टेट लिस्ट मैंने अभी थोड़ी देर पहले चैनल पे डाली है, वहां पर आप देखेंगे कि आपका नाम उस मेरिट लिस्ट में कहां तक आता है। उस बेस पर आप देखेंगे कि जिनकी रैंक ऊपर है इस कैटेगरी, पर्टिकुलर कैटेगरी के अंदर, उनको यहां पर पहले बुलाया गया है। तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा इसके अंदर, ठीक है। Most backward class S T S T जो है उनका मेरिट जो है 10,000 रैंक तक बुलाया गया है। All S T A candidate category जो हैं उनका भी सभी कैंडिडेट्स आ सकते हैं, वहां पर कोई भी आपके पास रोक टोक नहीं है कि इतनी मेरिट लिस्ट तक आपको आना है और इतनी मेरिट लिस्ट तक नहीं आना है, ठीक है। ध्यान रखिएगा, आपको ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, इसके बिना आपका काम नहीं चलेगा। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। तो आप नेक्स्ट दिन का अगर आप देखते हैं तो उसके बाद आपको यहाँ पर समझ में आएगा कि मेरिट लिस्ट 2 तारीख को ही 11 बजे जिन लोगों को रिपोर्ट करने को कहा गया है वो आगे के बच्चों को बुलाया गया है। From merit 10,001 to forward जितने भी आ सकें लोग, और 1 बजे जो है उसके बाद बाकी कैंडिडेट्स को बुलाया गया है। तो ये आप ध्यान रखेंगे। 3 तारीख को जो है उसके बाद आपको फर्दर यहाँ पे नज़र आ रहा होगा आ, कि बाकी कैंडिडेट्स को जो है बुला लिया गया है। तो 3 तारीख तक ये सारा शेड्यूल आपका पूरा वो लोग कर देंगे। जो पहले नहीं आ पाए वो लोग भी उस दिन आ सकते हैं। Refer the merit wise date wise time slots for mop up round counselling at the website and then print entry ticket for the counselling venue. आपको वहां पर ऐसा नहीं है किसी को भी एंट्री मिल जाएगी, आपको एक कॉलम ऊपर दिखेगा वेबसाइट पर, जीडीसी जयपुर के नाम से entry ticket for the counselling venue आपको मिलेगी जब आप अपना कैंडिडेट लॉगिन करते हैं। तो There will no entry to the counselling venue, बिना क्यू आर एंट्री कोड को स्कैन करे आपको अंदर नहीं दिया जाएगा। कैंडिडेट के साथ सिर्फ एक ही पर्सन को अंदर आने दिया जाएगा, टाइम से पहले नहीं आने दिया जाएगा किसी को, ये बात भी उन्होंने क्लियर कर दी है। एग्जिट परमिट नहीं करेंगे जब तक काउंसलिंग प्रोसेस कंसर्न कैंडिडेट का पूरा नहीं हो जाता। कोई भी व्हीकल अलाउड नहीं एंटर किया जाएगा, तो ये ध्यान रखिएगा। फ्री पार्किंग स्पेस जो है वो आपको free parking facility space cinema के पास मिल जाएगी, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व के बेस पर, जब तक पार्किंग वहां पर बचेगी, अवेलेबल होगी। The candidates having other eligibility criteria as 11 shall be considered for allotment. वो तभी आपको अलाउड किया जाएगा जब बाकी लोगों का जो एडमिशन है वो कंप्लीट हो जाएगा और मान लिया जाएगा कि सबको चांस देने के बाद भी आपको सीट बची हुई है, ठीक है। वो अगर ना आ पाए तो वो 3 तारीख तक आ पाए, जो लोग अपने टाइम पर नहीं आ पा रहे हैं वो बात भी क्लियर है क्योंकि अर्जेंट नोटिस है ये। Now friends, some of you might be thinking कि what is this eligibility criteria 11 जिसका ये बार बार जिक्र कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये बात कर रहे हैं एनआरआई कैटेगरी की, कि जिन लोगों ने ऑप्शन जब सिलेक्ट करा था एडमिशन के टाइम पर, अगर उन्होंने none of the above select किया था तो वहाँ पर उस कैंडिडेट को जो है वो ये सीट नहीं मिलेगी। जैसे बहुत सारे एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज होते हैं। फर्स्ट होता है कि भाई रेजिडेंट ऑफ राजस्थान हो 10 साल से और 5 साल कम से कम राजस्थान में पढ़ा हुआ क्राइटेरिया 1 होता है। दूसरा क्राइटेरिया होता है जो बोनाफाइड रेजिडेंट ऑफ राजस्थान के, ऐसे ही कोई सर्विंग रिटायर्ड आपके फादर पेरेंट हो, अ, राजस्थान गवर्नमेंट के लिए, वो सब कैंडिडेट्स यहाँ पर सब अलाउड है सिर्फ एक क्राइटेरिया को छोड़कर, जिन्होंने क्लॉज 11 सेलेक्ट किया था नन ऑफ देम, तो वो एनआरआई के लिए जो कोटा है वो अगर कंसिडर है तो वो अलग बात है, वरना सभी लोग यहाँ पर आ सकते हैं। तो यहाँ पर सेम 11 की बात यहाँ पर भी की गई है। उसके बाद देखिए दोस्तों, candidates ineligible for mop up round कौन लोग हैं? वो सिंपल वही कहानी जिनको सीट मिल गई है किसी भी काउंसलिंग के थ्रू। कैंडिडेट जिन्होंने सीट रिजाइन कर दी है, जो अलॉट या ज्वाइन हुई थी राउंड 2 में, विल नॉट बी अलाउड, ठीक है। रिजाइन जिन्होंने की दी, जाकर रिजाइन कर दी। Also such candidate shall not be eligible for further rounds. Candidate जिन्होंने सीट सरेंडर कर दी है राउंड 2 की, वो भी अलाउड नहीं किए जाएंगे, ये आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा। So this is the recent information about seat allotment schedule mop up Rajasthan. Thank you so much for watching the video. Please support us by subscribing and liking our videos friends.